दोस्तों, सबसे पहले हमें एक कार चार्जर चाहिए। कार चार्जर को हमें सेंटर से ओपन करना होगा क्योंकि हमें इसके अंदर कुछ सेटिंग करनी है। यूएसबी पोर्ट के ऊपर लगे इस मेटल को हमें हटाना है क्योंकि ये माइनस पॉइंट है और स्प्रिंग को भी हटा दे क्योंकि ये प्लस पॉइंट है। यहाँ पे एक वायर डाल देंगे रेड कलर की और माइनस में ब्लैक कलर की। इसे वापस से वैसे ही जोड़ दे जैसे ही था। इसके बाद एक थ्री टू फाइव वोल्ट की एक बैटरी चाहिए, उसको हमें कट करके इसका ऊपर वाला पोर्शन निकाल देना है क्योंकि हमें इस पे ही सोल्डरिंग करके कार चार्जर के प्लस और माइनस पॉइंट को ऐड करना होगा। इसके बाद सोल्डरिंग करने के बाद जो प्लस पॉइंट है प्लस में सोल्डरिंग कर दे और माइनस को माइनस में। इसके बाद बैटरी कनेक्टर को ग्लूगन की मदद से कार चार्जर के बैक साइड पे लगा दे। इसके बाद जिस भी फोन को आपको चार्ज करना है उसका डेटा केबल इसके यूएसबी पोर्ट पे डाल दे और आगे से कोई सी भी थ्री वोल्ट की बैटरी कनेक्ट कर दे, आपका फोन चार्ज होने लग जाएगा। आपको ये मिनी पावर बैंक कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।